हेलो, स्वागत है आप सभी का The Minus Plus पे। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे दो चीज़ के ऊपर, नंबर लाइन और rational numbers between two rational number, दो परिमेय संख्या के बीच की परिमेय संख्या कैसे ज्ञात किया जाता है इस चीज़ के ऊपर। इससे पहले तीन वीडियो जा चुकी है। Class 9th का जो पहला चैप्टर है Math का, number system यानी कि संख्या पद्धति, उसमें हम लोगों ने अभी एक्सरसाइज नहीं किया। इससे पहले तीन वीडियो जा चुकी है, कुछ एक, एक था इंट्रोडक्शन का, और जो दो वीडियोस थी वो था डेफिनेशन का, जो संख्याएं हैं परिमेय संख्या और परिमेय संख्या, वास्तविक, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या, इस चीज़ के ऊपर था, उसका डेफिनेशन और उसका एग्जाम्पल। ठीक है, अब देखिए ये दो चीज़ अगर हम लोग सीख लेते हैं अभी, तो अगली जो वीडियो आएगी इसके बाद वो एक्सरसाइज रहेगा। आज हम ये दो चीज़ बता देंगे और पिछली वीडियो अगर आपने देखी है तो सीधे आप एक्सरसाइज पे चले जाइए और उसको सॉल्व करिएगा। ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग एक्सरसाइज में चले जाइएगा, एक्सरसाइज 1.1 वो आपसे सॉल्व हो जाएगा। वैसे अगली वीडियो जो आएगी उसमें हम लोग वही करेंगे। उसके बाद एक्सरसाइज 1.2 जो है उसमें सिर्फ एक चीज़ बाकी रह गया, एक चीज़ बताएंगे वो भी आपसे सॉल्व हो जाएगा। केवल एक ही ऐसा क्वेश्चन, एक ही ऐसा सवाल होगा जो आपसे अभी नहीं बनेगा, उसके लिए हम बता देंगे एक वीडियो बना के, फिर वो भी बन जाएगा। ठीक है, इससे पहले जो तीन वीडियो आ चुकी है और एक वीडियो ये है, टोटल चार वीडियोज, एक एक्सरसाइज से पहले चार वीडियोज। वैसे एक वीडियो बनाते उसमें भी हो जाता, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें छूट जाती या फिर अच्छे से समझ में नहीं आता, इसलिए हमने क्या किया कि जो सब, जो सारी चीज़ें थी वो मैंने पहले बता दिया। अब जल्दी से काम हो जाएगा, जो भी एक्सरसाइज है उससे पहले एक वीडियो, उसके बाद सीधे एक्सरसाइज। ठीक है, चलिए आज ये दो चीज़ देखते हैं, नंबर लाइन और रेशनल नंबर। ठीक है, अब जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता या पिछली वीडियो देखनी है तो आप चैनल में चले जाइए और उसमें प्लेलिस्ट खोजिए Class 9th math series, तो उसमें आप देख लीजिए, या फिर टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगी सारी वीडियोज। टेलीग्राम पर सर्च करिएगा The minus plus E D U बिना स्पेस के, और वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी हम वीडियोज डाल देते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। नंबर लाइन पहले सीखते हैं, इसमें एक दो मिनट लगेगा, उसके बाद फिर इस चीज़ को देखेंगे, बस इसका काम खत्म। एक्सरसाइज 1.1 में हम लोग चले जाएंगे। ठीक है, अब देखिए संख्या रेखा क्या है, इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानना है या ज़्यादा कुछ है भी नहीं है इसके बारे में। इसके बारे में सीधा सीधा ये समझिए, ये एक रेखा है और ये संख्या रेखा इसको बनाते हैं। जैसे देखिए इसके बीचों बीच में यहाँ पर दे दिए जीरो, उसके बाद बराबर यूनिट पर नाप करके, अभी तो हम ऐसे ही दे रहे हैं, अब देखिए 1 2 3 4 5 और इसके पीछे Minus one, minus two, minus three, minus four, इधर माइनस इन्फिनिटी, इधर प्लस इन्फिनिटी, मतलब इधर प्लस की ओर बढ़ते जाएंगे और अनंत तक जाएंगे, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट तक जाएंगे, इधर माइनस की तरफ बढ़ते जाएंगे और माइनस इनफाइनाइट की तरफ जाएंगे। इसका मतलब यही हुआ, ठीक है। संख्या रेखा यही है। क्लास एट में इसके बारे में पढ़ना था, अभी नहीं, लेकिन हम बता दिए क्योंकि अगर जिसको छूट गया है या जो भी, तो इसके बारे में इतना ही जानना था कि ये संख्या रेखा है। अभी देखिए एक चीज़, अगर बोला जाए कि नंबर लाइन पर, नंबर लाइन पर संख्या रेखा पर नेचुरल नंबर को दर्शाएं, नेचुरल नंबर को संख्या रेखा पर दर्शाएं। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृत संख्या। प्राकृत संख्या किसको कहते हैं, हमने वीडियो बना करके बताया है कि गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः dash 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 का मतलब इनफाइनाइट तक, तो उसको बोलते हैं नेचुरल नंबर। तो वो अगर बोलेगा तो कैसे हम लोग इसको दर्शाएंगे, देखिए वन से शुरू होता है नेचुरल नंबर, तो वन टू थ्री फोर फाइव, इधर इनफाइनाइट दे देंगे, इधर माइनस इनफाइनाइट देंगे। तो संख्या रेखा पर देख लीजिए, तो जो भी हमको दर्शाना है, जैसे नेचुरल नंबर दर्शाना था तो एक से शुरू किया, इधर ऐसे कर दिए, ठीक है। अगर हमको बोल दिया जाए कि होल नंबर, पूर्ण संख्या को संख्या रेखा पर दर्शाइए। पूर्ण संख्या किसको कहते हैं, शून्य सहित गिनती की संख्या को पूर्ण संख्या कहते हैं। तो जो नेचुरल नंबर है उसके ग्रुप में, उसके समूह में, उसके सेट में जीरो को भी शामिल कर दिया जाए तो वो होल नंबर हो जाता है। तो एक से तो शुरू है ही, यहाँ पे हम जीरो दे देते हैं। और ये ध्यान रखिए, ये जो लाइन हम देते हैं इसके बीच की दूरी हर जगह बराबर होना चाहिए। तो आप लोग कॉपी पर कैसे बनाओगे, बराबर कैसे होगा, आपको ऐसे ही अभी जैसे मैंने बनाया कि ऐसे ही बनाया एक लाइन और ऐसे ऐसे करके हमने दे दिया, तो ऐसे दे दीजिए, हो गया। और जहाँ पर आपको बनाना होगा सही सही, वहाँ पर आपको ग्राफ पेपर दिया जाएगा, तो ग्राफ पेपर पर डब्बा बना होता है, तो उसमें छोटा डब्बा, फिर उससे बड़ा डब्बा, उससे बड़ा डब्बा, तो उसमें जैसे सुविधा अनुसार आप एक डब्बा को एक यूनिट मानकर वैसे आप कर लीजिएगा बराबर दूरी पर, ठीक है। अभी ये देखिए, ये होल नंबर का हो गया, मतलब पूर्ण संख्या। आ, इससे पहले जो एक से शुरू किए थे वो था नेचुरल नंबर, ठीक है। और ये देखिए ऊपर में जो बनाए हैं हम अभी, तो इसमें देखिए नेचुरल नंबर भी है, होल नंबर भी है और उसका नेगेटिव भी है। मतलब ये जो संख्या है इसको इंटीजर बोलते हैं, मतलब भिन्न में या दशमलव में नहीं है, पूरा पूरा सब अंक है। तो ये है पूर्णांक का संख्या रेखा, पूर्णांक इंटीजर, इंटीजर्स। अब देखिए ये पूर्णांक का हो गया संख्या रेखा, ये हो गया अभी होल नंबर का, जीरो को हटा दे तो हो जाएगा नेचुरल नंबर का। इसी तरह से परिमेय संख्या अगर बोला जाए, अब देखिए परिमेय संख्या तो इनफाइनाइट परिमेय संख्या, इनफाइनाइट रेशनल नंबर है, तो उसको कैसे दर्शाएंगे। ये जो अभी दर्शाए हैं ये इंटीजर्स है, पूर्णांक है, और जो पूर्णांक है वह परिमेय संख्या भी है, तो ये भी परिमेय संख्या का हो गया। लेकिन परिमेय संख्या का अगर हम लोग नंबर लाइन बनाते हैं तो सभी परिमेय संख्या को नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि देखिए जीरो और एक इसके बीच में भी अनंत परिमेय संख्या है, एक और दो इसके बीच में भी अनंत परिमेय संख्या है, अनंत परिमेय संख्या है, अनंत परिमेय संख्या। दो परिमेय संख्या के बीच में इनफाइनाइट परिमेय संख्या है। दो परिमेय संख्या के बीच में, किन्हीं दो परिमेय संख्या के बीच में इनफाइनाइट परिमेय संख्या है, ठीक है। तो सभी को तो नहीं दर्शा पाएंगे क्योंकि इनफाइनाइट है, हम लोग उतना नहीं कर पाएंगे। तो होगा क्या, आपको बोला जाएगा कि एक परिमेय संख्या दे दिया जाएगा, जैसे बोलेगा कि चार को या सात बटा दो, इसको आप नंबर लाइन पे दर्शाइए या इसको नंबर लाइन पे दर्शाइए, तो वो आएगा एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में या थ्री में, तो वो हम वीडियो बना के बता देंगे अभी। और एक ऐसा भी सवाल आएगा कि अपरिमेय संख्या, जैसे रूट टू अपरिमेय है, रूट थ्री अपरिमेय है, रूट फाइव अपरिमेय है, रूट सेवन अपरिमेय है, बोलेगा इसको नंबर लाइन पे दर्शाइए। तो देखिए इस, इसको तो बड़ी आसानी से कर दिए, इसको भी बड़ी आसानी से कर दिए, इसके लिए थोड़ा सा लॉजिक लगता है जो कि एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में आएगा, तो अभी वो आपसे नहीं बनेगा। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन करेंगे, उसके बाद ये हम आपको बताएंगे, फिर एक्सरसाइज वन पॉइंट टू भी आपसे बन जाएगा। अभी अगर इस वीडियो को देखने के बाद अगर एक्स, जाओगे आप लोग एक्सरसाइज वन पॉइंट टू बनाने के लिए, तो केवल यही सवाल नहीं बनेगा, बाकी सारा कुछ बन जाएगा, क्योंकि इससे पहले जो मैंने पढ़ाया है उसी पे आधारित है। अब देखिए नंबर लाइन के बारे में इतना ही, और जो आएगा ये बच गया है तो ये एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में करेंगे। अभी चलिए नंबर लाइन हो गया। अब हम लोग सीखते हैं दो परिमेय संख्या के बीच की परिमेय संख्या कैसे ज्ञात किया जाए, क्योंकि दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती है, तो वो हम लोग कैसे निकालेंगे, ठीक है। अब देखिए दो परिमेय संख्या के बीच की परिमेय संख्या। अब एक चीज देखिए, एक एक परिमेय संख्या है और पांच भी एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या मतलब रेशनल नंबर, इसको हटा दीजिए आप, रेशनल नंबर, रेशनल नंबर, ठीक है। एक भी एक परिमेय संख्या है, रेशनल नंबर है, और पांच जो है वो भी परिमेय संख्या है। अब इसके बीच अगर हम आपको बोलें कि इसके बीच, इसके और इसके बीच आप लोग दो परिमेय संख्या लिखिए, तो देखिए इसके बीच कितनी संख्या आप लिख सकते हैं, दो तीन चार, तीन लिख दिए तो तीन परिमेय संख्या आप इसके बीच लिख दिए बड़ी आसानी से। एक और पाँच के बीच तीन परिमेय संख्या अगर हम आपको बोलेंगे लिखने के लिए तो दो तीन चार आप लिख दोगे। हम बोलेंगे कि एक और पाँच के बीच एक परिमेय संख्या लिखिए लिखिए, तो आप ये लिख दीजिए, चाहे ये लिख दीजिए, चाहे ये लिख दीजिए, इस तीनों में से कोई भी एक लिख दीजिए चलेगा।
बोल देंगे कि दो परिमेय संख्या लिख दीजिए तो दो और तीन लिख दीजिए, या तीन और चार लिख दीजिए, या दो और चार लिख दीजिए, कोई भी दो लिख दीजिए चलेगा, ठीक है। अभी हमने कुछ देर पहले बताया कि दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत अनंत इनफाइनाइट परिमेय संख्या होता है। अभी देखिए इसके इसके बीच में भी अनंत परिमेय संख्या होगा, लेकिन हम कितना लिखे हैं, तीन, मतलब और भी बहुत सारे होंगे। तो वो कौन कौन से हैं और कैसे लिखा जाता है वो चीज़ देखिए। अगर इस तरह से रहे तब तो बड़ा आसान है, लेकिन अगर ऐसा नहीं रहे, अगर आपसे बोल दिया जाए कि एक और दो के बीच, एक और दो के बीच दो परिमेय संख्या लिखिए, दो परिमेय संख्या, तो आप कैसे करोगे? एक और दो के बीच, इसके बीच में परिमेय संख्या लिखना तो आप कैसे लिखोगे? देखिए बहुत सारी है और तरीका भी बहुत सारा है। देखिए इस तरह से लिख सकते हैं, one point one, one point two, one point three, one point four, one point five, one point one point six, one point seven, one point eight, one point nine और इतना लिख दिए। ये जो है एक और दो के बीच की परिमेय संख्याएं हैं, ठीक है। अब इसका दशमलव हटा दे और बटे में कर दे, जैसे 1.1 है, इसका दशमलव हटाएंगे तो हो जाएगा दस, ग्यारह बटे दस, तो ये हो गया परिमेय संख्या। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ परिमेय संख्या तो लिख दिए। अनंत लिख सकते हैं इस तरह से, देखिए इसको इस तरह से और भी लिख सकते हैं क्या, one point zero one, one point zero two, one point zero three, इस तरह से करते जाएंगे बहुत सारा आएगा। उसके बाद लिखेंगे one point zero zero one, one point zero zero two, one point zero zero three, तो ये एक और दो के बीच की ही परिमेय संख्याएं हैं। इस तरह से बहुत सारा लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इस तरह से लिख सकते हैं तो हमारे पास जो आएगा वो डेसिमल में आएगा। कुछ ऐसा तरीका हम बताते हैं जो सीधे फ्रैक्शन में आ जाए, सीधे भिन्न में आ जाए। तो वो तरीका क्या है, ये भी सही है, अगर कहीं बोल दिया जाए तो आप ऐसे भी लिख सकते हो और बाद में इसका डेसिमल हटा के इसको लिख दीजिए। जैसे 1.2 है, इसका डेसिमल हटाएंगे तो ऐसे हो जाएगा बारह बटा दस, यानी कि दो छः के बारह, दो पंच दस, छः बटा पाँच, सिक्स बाय फाइव। तो ये भी हो गया। लेकिन हम एक तरीका बताते हैं जिस तरह से बुक में बताया गया है, सीधे आपको फ्रैक्शन में आएगा। वो क्या तरीका है देखिए, एक चीज़ और आप अभी सुन लीजिए, दो मेथड है, दो मेथड है। अभी जो मैंने बताया इसको छोड़ के, दशमलव में लिखना छोड़ के दो मेथड है जिस तरीके से आप बना सकते हो, दो परिमेय संख्या के बीच की परिमेय संख्याएं लिख सकते हो आप। तो उसमें जो मैं पहले बता रहा हूँ वो थोड़ा टफ है, ठीक है। उसके बाद जो आपको यूज करना है रेगुलर वो उसके बाद बताएंगे। पहले ये देख लीजिए मतलब होता क्या है, जानकारी के लिए आपको दोनों पता होना चाहिए किस तरह से होता है। सिंपल चीज़ है, देखिए दो और तीन के बीच बीच मान लीजिए दो परिमेय संख्या लिखना है, यहाँ दो बोले हैं, पांच बोले, सात बोले, आठ बोले, कुछ भी बोले, पहले हम लोग दो लिखते हैं। पहले तो इसके बीच एक लिखना होगा, तो कैसे लिखेंगे देखिए, इसके बीच बोल रहा है, जैसे देखिए ये संख्या रेखा है जीरो वन टू थ्री, बराबर दूरी पे होना चाहिए, वैसे अभी हम ऐसे ही दे रहे हैं। अब देखिए दो और तीन के बीच परिमेय संख्या लिखना है, तो देखिए दो और तीन के ठीक बीचों बीच यहाँ पे कोई संख्या होगी, ठीक है, हमको दो और तीन के बीच की संख्याएं लिखनी है। जितना भी बोले एक दो तीन चार पाँच छः अनंत, जितना भी बोले उतना हम लोग लिख सकते हैं। पहले देखिए ठीक समझिए इस बात को ध्यान से कि दो और तीन के बीच लिखना है, तो दो और तीन के बीच इस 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 लाइन पे इसके बाद जितनी भी संख्याएं आएंगी सारी की सारी दो और तीन के बीच होगी, इसके बाद और इससे पहले। ठीक है, निकालेंगे कैसे, देखिए two plus three by two, दो और तीन को जोड़ के दो से भागा देंगे तो इसके ठीक बीचों बीच वाली संख्या आ जाएगी। देखिए आप आपके समझने के लिए मान लीजिए जीरो और दस के बीच हमको लेना है, ठीक बीचों बीच लेना है, तो क्या करेंगे जीरो प्लस दस बाई टू, तो दस बटा दो यानी कि पाँच, मतलब जीरो और दस के ठीक बीचों बीच क्या है, पाँच है। किसी भी दो संख्या के ठीक बीचों बीच वाली संख्या अगर हमको चाहिए तो उस दोनों को जोड़ के दो से भागा दे देते हैं, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर देते हैं। तो वही तरीका है यहाँ पे, देखिए दो और तीन के ठीक बीचों बीच, मतलब two plus three by two यानी कि दो तीन पाँच बटे दो, तो ये संख्या जो है पाँच बटे दो, ये हो गया दो और तीन के बीच। हमको कितना लिखना था, देखिए पहला परिमेय संख्या आ गया पाँच बटे दो आ गया हमारे पास। अब देखिए हमको तो दो संख्या लिखना था, दो परिमेय संख्या। अब देखिए अगर इसके और इसके बीच लिखेंगे तो ठीक बीचों बीच यहाँ पर एक संख्या आएगी पाँच बटा दो और दो के बीच वाली संख्या अगर हम लिखते हैं तो ठीक यहाँ आएगी बीचों बीच, तो वो भी यहाँ जो संख्या आएगी मान लीजिए x है, तो वो दो और तीन के बीच होगी कि नहीं होगी, होगी, दो और तीन के बीच ही वो होगा। अब देखिए तो वो कैसे निकालेंगे, बस वही तरीका, दो प्लस पाँच बटा दो और इस दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर देंगे, तो उसके बाद जो इसको जोड़ने पे फिर दो से डिवाइड करने पे जो संख्या आएगी वो भी दो और तीन के बीच में होगा। ठीक है, मान लीजिए x आया तो दूसरा हो गया हमारा x, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, जो आएगा वही, हम इतना अभी सॉल्व नहीं करेंगे, वीडियो लंबा हो जाएगा। अब देखिए और बोल दें, अभी तो हम लोग दो ही परिमेय संख्या निकाले हैं और होता कितना है, अनंत होता है। अब तीसरा कैसे निकालेंगे, पाँच बटे दो यहाँ पे है, यहाँ पे है तीन, पाँच बटे दो में तीन जोड़ के दो से भागा देंगे तो ठीक बीचों बीच यहाँ पर एक संख्या आएगी। मान लीजिए सॉल्व करने पे आया y, तो तीसरा हमारे पास क्या हो गया, y। ठीक है, अब चौथा परिमेय संख्या बोल दे तब कैसे निकालेंगे। मान लीजिए कि y यहाँ पे संख्या निकाल चुके हैं, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा अगर इच्छा हो तो। अब देखिए y में अगर तीन को जोड़ के दो से डिवाइड कर दे तो इस दोनों के ठीक बीचों बीच वाली संख्या आ जाएगी, और यहाँ पर जो संख्या आएगी वो दो और तीन के बीच ही होगी, तो y plus three by two मान लीजिए सॉल्व करने पे आया z, तो यहाँ पे आ गया z। तो इसी तरह से हम लोगों को जितना ज़रूरत हो उतना निकाल सकते हैं। फिर z में तीन जोड़ के दो से भागा दे देंगे, y और फाइव बाई टू में जोड़ के दो से, मतलब दो हमारे पास हमेशा रहेगा, उस दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड करते रहेंगे, हमारे पास संख्या आते ही रहेगा। तो ये हो गया लॉन्ग प्रोसेस। ये बस आपको समझाना था कि ऐसा भी कोई चीज़ होता है, लेकिन इसका प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि हम आपको एक इजी तरीका बताते हैं। क्योंकि ये आप निकालोगे, अगर चार पांच परिमेय संख्या पूछ दिया तो पूरा पेज लग जाएगा। अभी हमें आप हम आपको एक तरीका बताते हैं, उससे फटाक फटाक से निकल जाएगा कि दो परिमेय संख्या के बीच की परिमेय संख्या बहुत जल्द। ठीक है, अब वो तरीका देखिए क्या है। अब देखिए ये एग्जाम्पल देखिए, अभी जो हम तरीका बता रहे हैं बस आपको यही यूज करना है, इसी का प्रयोग करना है और इसी के इस्तेमाल से आपको सवाल बनाना है। ठीक है, जो भी सवाल आए अगर बीच की परिमेय संख्या पूछे तो अभी जो हम आपको मेथड बता रहे हैं इसी का प्रयोग करना है। देखिए एक और दो के बीच पांच परिमेय संख्या, कितनी परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या। छः पूछे, सात पूछे, दस पूछे, पंद्रह पूछे, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। देखिए जैसे पाँच पूछ रहा है, कितना पूछ रहा है, पाँच। कितना पूछ रहा है, इस बात पे ध्यान देना, कितना पूछ रहा है, पाँच। तो पाँच पूछ रहा है तो पाँच में प्लस वन करेंगे, जितना भी पूछेगा उसमें वन प्लस करके यहाँ पे लिख देंगे। कितना हुआ, छः। पाँच पूछ रहा है तो पाँच में वन प्लस करके छः लिख दिए, फाइव में वन प्लस करके सिक्स लिख दिए। अब जो जिसके बीच में पूछ रहा है, जैसे देखिए एक और दो के बीच में, किसके किसके बीच में, एक और दो के बीच में, इसको पहले भिन्न बनाइए, बटे एक करिए, बटे एक करिए, मतलब one upon one, two upon one. इसको फ्रैक्शन बना लेते हैं। कभी कभी अगर ऐसे दिया रहे तो आप इसको पहले फ्रैक्शन बनाइए। क्या बनाइए, फ्रैक्शन। मतलब फ्रैक्शन बनाने के लिए एक से दोनों में डिवाइड कर दीजिए, उसके वैल्यू में कोई अंतर नहीं आएगा तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब हमारे पास जो ये छः था, जो सिक्स है, इससे ऊपर नीचे दोनों जगह गुना करिए। ऊपर भी छः से गुना करेंगे, नीचे भी छः से गुना करेंगे, तो इससे वैल्यू पे कोई प्रभाव नहीं आता, ऐसा हम लोग कर सकते हैं। इसमें भी वैसा ही सेम टू सेम प्रोसेस करिए, कर दिए हम लोग। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, सिक्स बाई सिक्स, और ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ट्वेल्व बाई सिक्स। हमारे पास आ गया सिक्स बाई सिक्स और ट्वेल्व बाई सिक्स। अब देखिए हमको जो परिमेय संख्या निकालना है, सिक्स बाई सिक्स और ट्वेल्व बाय सिक्स के बीच। बहुत आसान है, समझिए बन गया। एक और दो के बीच पांच परिमेय संख्या चाहिए था, हम लोग जो है इसको ऐसा करके सिक्स बाय सिक्स और ट्वेल्व बाय सिक्स पर पहुंच गए हैं। अब पांच परिमेय जो संख्या होगी इसके बीच की, अब देखिए छः बटा छः है, अब अगला बीच की परिमेय संख्या सात बटा छः, आठ बटा छः, नौ बटा छः, दस बटा छः, ग्यारह बटा छः। जिस ये जो डिनोमिनेटर है, जो हर है, सब जगह सेम ही रहेगा और ऊपर में एक बढ़ाते जाएंगे, बारह से पहले और छः के बाद जो है वो ले लेंगे। तो पांच परिमेय संख्या चाहिए था, तो पाँच में वन प्लस करके सिक्स लिए थे, तो इसके बीच देखिए पाँच आराम से आ गया, एक दो तीन चार पाँच। ये हो गया हमारा आंसर। ये क्या हो गया हमारा आंसर। यही प्रोसेस आपको आजमाना है। अब देखिए कितना भी पूछ लेता, जितना पूछने का उसका इच्छा हो उतना पूछ सकता है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, जो मेरा पिछला एग्जाम्पल था, जो प्रीवियस एग्जाम्पल था, वो वो फ्रैक्शन के रूप में नहीं था तो उसको फ्रैक्शन में लाए थे, वो भिन्न के रूप में नहीं था तो उसको भिन्न बनाए थे एक से डिवाइड करके। यहाँ पर तो पहले से फ्रैक्शन में है तो इसको कुछ नहीं करना, सीधा देखिए कितना परिमेय संख्या चाहिए, पाँच। तो पाँच में हम लोग क्या करते हैं, प्लस वन ऐड कर देते हैं, तो कितना हो जा हो जाएगा ये सिक्स। इस सिक्स को रहने दीजिए। अब ये लिखिए टू बाय फाइव, इसको ऊपर नीचे सिक्स से गुना कर देना है, ठीक है, जैसा पिछले एग्जाम्पल में किए थे। अब यहाँ पे कितना है, थ्री बाय फाइव, तो सिक्स से ऊपर और नीचे दोनों जगह गुना कर देना, तो ये कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह बटे तीस, ये कितना हो जाएगा अट्ठारह बटे तीस, ठीक है, अट्ठारह बटे तीस। तो अब हमको जो परिमेय संख्या चाहिए वो बारह बटे तीस और अट्ठारह बटे तीस के बीच। इसका देखिए हमेशा ध्यान रखिए, डिनोमिनेटर जो है वो सेम है, डिनोमिनेटर हर जो है वो सेम है। अगर सेम नहीं होता अगला एग्जाम्पल उस पर हम लोग कर लेंगे, लेकिन अभी जो आप हम लोग कर रहे हैं उसमें डिनोमिनेटर सेम है। तो अब देखिए इसके बीच की जो पांच परिमेय संख्या है, बारह बटा तीस है ना, तो इससे अगला लीजिए तेरह बटा तीस, चौदह बटा तीस, पंद्रह बटा तीस, सोलह बटा तीस, सत्रह बटा तीस हो गया। ये पांच परिमेय संख्या हमारे पास आ गया, ठीक है। अब देखिए इससे और ज़्यादा आपको दस परिमेय संख्या निकालना है। अगर यहाँ पे मान लीजिए दस परिमेय संख्या चाहिए था तो हम लोग क्या करते हैं, दस में वन ऐड करते, दस में क्या करते, वन ऐड करते। तो दस में वन ऐड करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। और ग्यारह आ गया तो ऊपर नीचे हम लोग ग्यारह से गुना करते और ग्यारह से यहाँ भी गुना करते, तो आगे आप लोग सॉल्व कर लीजिए। तो हमारे पास जो है दस परिमेय संख्या बीच की आ जाएंगे, आगे आप लोग सॉल्व कर लीजिए इसको, ग्यारह अगर निकालना है तो। अब चलिए एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं, वो किस चीज़ के ऊपर कि अगर इसका डिनोमिनेटर सेम नहीं रहता है तब क्या करें।
अब देखिए यहाँ पे ये जो दो परिमेय संख्या है इसका डिनोमिनेटर जो हर है वो सेम नहीं है, वो समान नहीं है। तो मेरा पहला काम है कि उसको समान बनाएं, जो हर है उसको समान बनाए, उसको सेम बनाए। तो वो कैसे बनाते हैं, देखिए टू बाई थ्री है, ठीक है, टू बाई थ्री जो है उसमें क्या करना है, ऊपर नीचे पहले गुना करना है जो दूसरा परिमेय संख्या है उसके डिनोमिनेटर से। जैसे दो बटे तीन जो है उसमें गुना करेंगे दूसरे वाले जो ये जो परिमेय संख्या इसके हर से चार बटे चार, ठीक है। और ये जो है थ्री बाय फोर, इसमें हमको ऊपर नीचे गुना करना है पहले वाले परिमेय संख्या के हर से, यानी कि डिनोमिनेटर से थ्री बाय थ्री। तो ऐसे में होता क्या है कि एट बटे ट्वेल्व और यहाँ पर देखिए नाइन बटे ट्वेल्व। अब देखिए एट बटे ट्वेल्व और नाइन बटे ट्वेल्व, तो इसके और इसके बीच अब निकालना है। अब देखिए जो हमारे पास जो संख्याएं हैं दो, उसका जो हर है, जो डिनोमिनेटर है वो सेम हो चुका है, बारह और बारह सेम हो गया। अब सेम प्रोसेस जो प्रीवियस एग्जाम्पल है अपना, सेम उसी तरह से करेंगे। कितना परिमेय संख्या चाहिए, दो, तो दो चाहिए तो दो में ऐड करेंगे वन, तो हो जाएगा थ्री। तो अब करेंगे क्या, ऊपर नीचे थ्री बाय थ्री से गुना करेंगे, थ्री बटे थ्री और इसमें भी तीन बटे तीन से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस बटे छत्तीस और यहाँ पर हो जाएगा सत्ताईस बटे छत्तीस। कितना हो गया, चौबीस बटे छत्तीस और सत्ताईस बटे छत्तीस। दो परिमेय संख्या बीच की चाहिए तो पच्चीस बटे छत्तीस और छब्बीस बटे छत्तीस, ये हो गया हमारा आंसर। हम आपको तीनों टाइप बता दिए। अगर वो फ्रैक्शन में नहीं है तो उसको पहले फ्रैक्शन बनाते हैं। पहला जो टाइप है, अगर वो फ्रैक्शन में नहीं है तो पहले फ्रैक्शन में बनाते हैं वन से डिवाइड करके, ठीक है। अगर वो फ्रैक्शन में है और उसका डिनोमिनेटर हर सेम है तब तो आसान है, मतलब जितना चाहिए उसमें एक वन ऐड करके ऊपर नीचे गुना करके बना लीजिए। अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं है तब ये प्रोसेस करेंगे। तो यही तीन टाइप है इसका और तीनों टाइप हम बता दिए। आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म हुआ। अगर आपने पिछली वीडियो देख चुके हैं अगर आप, तो आपसे एक्सरसाइज 1.1 बन जाएगा और एक्सरसाइज 1.2 भी बन जाएगा। उसमें केवल एक सवाल नहीं बनेगा, वो कौन सा, कि अपरिमेय संख्या को संख्या रेखा पर कैसे दर्शाते हैं, ठीक है। तो वो अगला जो हम बनाएंगे एक्सरसाइज 1.2 के लिए उसमें हम बता देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।